नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों मेरा नाम है प्रीतम। अभी मैं आपको यहाँ पर इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं आपके एग्जाम के लिए वो सारे क्वेश्चंस करवा रहा हूँ, ठीक है। objective प्लस सब्जेक्टिव हर टाइप का क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ। आज मैं आपके सामने यहाँ पर साइंस के क्वेश्चन लाया हूँ। आपको सारे क्वेश्चन ध्यान से अच्छे से पढ़ना है और सारे क्वेश्चंस को याद कर लेना है। सारे क्वेश्चंस आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन है आपके सामने, गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा, ठीक है, का व्यास कहलाता है। दोस्तों गोलीय दर्पण जो होता है, ठीक है, उसका जो परावर्तक पृष्ठ होता है वहाँ पर जो वृत्ताकार सीमा रेखा होता है उसका व्यास क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, गोलीय दर्पण का द्वारक, ठीक है। याद रखिए गोलीय दर्पण का द्वारक, इसे आप याद रखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू पर आप ध्यान दीजिए, निम्न में से किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है? दोस्तों आपको बताना है किस दर्पण की फोकस दूरी जो है ये पॉजिटिव होती है, धनात्मक होती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, उत्तल दर्पण। याद रखिए उत्तल दर्पण जो होता है इस दर्पण का फोकस दूरी धनात्मक होता है यानी पॉजिटिव होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आपको ध्यान देना है, किस वर्ण या फिर रंग का तरंगदैर्घ्य सबसे बड़ा है? तो सबसे ज़्यादा तरंगदैर्घ्य किसका होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, लाल, ठीक है। लाल रंग का तरंगदैर्घ्य सबसे अधिक होता है और सबसे कम बैंगनी रंग का होता है, ठीक है। नंबर चार पर आप ध्यान दीजिए, किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के आंख के किस भाग पर पड़ता है या फिर बनता है, ठीक है। कोई भी वस्तु है उसका प्रतिबिंब जो है आंख के किस भाग पर बनता है ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, रेटिना, ठीक है। आपके आंख में जो रेटिना है उसी रेटिना में वस्तु का प्रतिबिंब यानी फोटो बनता है, ठीक है। नंबर फाइव पर आप ध्यान दीजिए, देखिए निम्नलिखित में किस माध्यम में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है? दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन दिया है, इनमें से किस में प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, निर्वात। याद रखिए निर्वात यानी जहां पर कुछ नहीं है वहां पर प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, दूरदृष्टि वाला नेत्र साफ साफ देख सकता है। दोस्तों ऐसा व्यक्ति जिसको दूरदृष्टि दोष है, ठीक है, वह व्यक्ति क्या साफ साफ देख सकता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, दूर की वस्तुओं को। यानी अगर किसी व्यक्ति को दूरदृष्टि दोष है तो वह व्यक्ति दूर की वस्तुओं को आसानी से साफ साफ देख सकता है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सेवन पर ध्यान दीजिए। एक प्रकाश किरणपुंज समतल दर्पण पर आपतित होती है, परिवर्तित किरणपुंज होगा। दोस्तों अगर कोई किरणपुंज जो है, प्रकाश किरणपुंज, वो समतल दर्पण पर पड़ रही है, यानी समतल दर्पण पर आपतित हो रही है, तो उसके बाद जो परावर्तित किरणपुंज होगा वो किस तरह का होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए अभिसारी। याद रखिए अभिसारी किरणपुंज होगा वो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यदि एक प्रिज्म से एक वर्णी किरणपुंज गुजरे, ठीक है, एक वर्णी किरण गुजरे तो इसका क्या नहीं होगा? दोस्तों कोई प्रिज्म है, ठीक है, उससे एक वर्णी किरण अगर गुजर रहा है तो इसका क्या नहीं होगा? अपवर्तन नहीं होगा, विचलन नहीं होगा, वर्ण विक्षेपण नहीं होगा। दोस्तों अगर किसी प्रिज्म से एक वर्णी किरण गुजरता है तो अपवर्तन भी होगा, विचलन भी होगा, वर्ण विक्षेपण भी होगा, यानी कि इसका राइट आंसर इनमें से कोई नहीं, ये है, ठीक है। क्वेश्चन आपके सामने है, कांच के उत्तल लेंस की वायु में शक्ति होती है। दोस्तों उत्तल लेंस जो होता है उसका वायु में शक्ति क्या होता है? पॉजिटिव होता है या निगेटिव होता है? इसका राइट आंसर होगा धनात्मक, यानी पॉजिटिव होता है, ठीक है। उत्तल लेंस जो है इसका वायु में शक्ति जो है पावर वो पॉजिटिव होता है। क्वेश्चन आपके सामने, जल की एक गोलियाँ बूंद में व्यास के अनुदिश आपतित किरण का कितनी बार जो है अपवर्तन होगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन दो, ठीक है, ऑप्शन बी दो। याद रखिए जल की एक गोलियाँ बूंद में जो है व्यास के अनुदिश आपतित किरण का दो बार अपवर्तन होगा। आपके दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अब मैं आपको यहाँ पर सब्जेक्टिव क्वेश्चंस करवाऊंगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चंस आपके सामने है, सूर्य के प्रकाश के उन दो घटकों के नाम लिखिए जो हमें दिखाई नहीं देते हैं। दोस्तों सूर्य का जो प्रकाश होता है, ठीक है, उसका आपको दो घटक का नाम बताना है, दो चीज़ों का नाम बताना है जो हमें दिखाई नहीं देते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर आंसर में एक लाइन यहाँ पर लिख देना है, सूर्य के प्रकाश के दो घटक के नाम जो हमें दिखाई नहीं देते हैं निम्नलिखित हैं। ये लाइन आपको यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। इसके बाद नंबर वन में लिखना है अवरक्त किरणें और नंबर टू में लिखना है पराबैंगनी किरणें, ठीक है। देखिए ये दोनों किरणें जो है अवरक्त किरणें और पराबैंगनी किरणें, ठीक है, ये दोनों किरणें सूर्य में होती है और ये दोनों जो है हमें दिखाई नहीं देती है, तो इसे याद रखिए।
क्वेश्चन आपके सामने है, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं? ठीक है, आइए इसका आंसर देखते हैं। यहाँ पर आपको विद्युत चुंबकीय प्रेरण के बारे में बताना है। जब किसी कुंडली और चुंबक के बीच सापेक्ष गति होती है, देखिए कुंडली है और चुंबक है, इसके बीच गति हो रही है। कैसा गति हो रही है? तो सापेक्ष गति हो रही है, ठीक है, सापेक्ष गति हो रही है, तो कुंडली में वैद्युत धारा उत्पन्न हो जाती है। दोस्तों ये देखिए, सापेक्ष गति होने से क्या होता है? तो कुंडली में जो है विद्युत धारा जो है बिजली, ये उत्पन्न हो जाती है, ठीक है। इस परिघटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। दोस्तों इसी को क्या कहते हैं? विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं, ठीक है। और इस प्रकार उत्पन्न विद्युत धारा को प्रेरित विद्युत धारा कहते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो विद्युत धारा उत्पन्न हुआ, ठीक है, इसको क्या कहेंगे? इसको प्रेरित विद्युत धारा कहेंगे। तो यही सारी बातें हैं। आपको मैंने 10 ऑब्जेक्टिव और 2 सब्जेक्टिव क्वेश्चंस करवाया। इसी तरह से मैं धीरे-धीरे क्वेश्चंस करवाऊंगा और सारे क्वेश्चंस को आपको याद कर लेना है, ठीक है। ये आपके लिए काफ़ी फायदेमंद रहेगा। सारे VVI questions हैं, मॉडल पेपर के क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए आप सारे क्वेश्चंस को याद कर लेना, ठीक है। Thank you.